जोस्तो नेट्फ्लिक्स पर आज एक नई मुवी रिलीज हुई है जिसका नाम है डंगसेल जिसमें मीली बोबी ब्राउन एक लीड एक्ट्रेस है और इस मुवी का बजट है 550 करोर रुपिया तो चलिए जान लेते हैं कि मुवी कैसी है और आपको देखनी चाहिए या नहीं लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जल्दी से जाकर पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को बाद में पूरा ये एक फेंटसी सर्वाइवल ड्रामा मुवी है जिसमें कहानी है एलोडी यानी मिली बोबी ब्राउन की जो की एक राजा की बेटी है लेकिन वो राजा बहुत गरीब है तभी एक दूसरे राजिये से एलोडी के लिए शादी का रिष्टा आता है और जिसके बदले में र उसको एक केव यानी एक गुफा में फेक देते है, जहाँ पर एक ड्रेगन रहता है अब एलोडी उस गुफा से वापस निकल पाएगी या नहीं और वो ड्रेगन वहां पे क्यूं रहता है और एलोडी के ससुराल वालों ने एलोडी को ड्रेगन का शिकार क्यूं बनाया? मिनिट थोड़ा सा बोरिंग फील जरूर होगा क्योंकि स्टोरी यहाँ पे बन रही है और बहुत सारे केरेक्टर जो है उसका इंट्रोड़क्शन भी होता है लेकिन उसके बाद पाई साब जब एलोडी गुफा के अंदर होती है वो कैसे सर्वाइव करती है उसको कैसे कैसे खत्रों का सामना करना पड़ता है यह सब देख कर आपको बहुत मज़ा आएगा साटिसफेक्शन मिलेगा क्योंकि गुफा के अंदर की दुनिया जो बनाई है ना भाई वो बहुत ही मस्त है वहीं ड्रेगन का लुक काफी स्केरी है तो जो इंटेंस और थ्रिल आपको फिल होगा वो एक अलब ही लेवल का होगा मतलब आपको भी डर लगेगा कि अब एलोडी तो गई अब यह नहीं बचेगी उसके साथ क्लाइमेक्स में जो ट्विस्ट है वो भी मज़ेदार है जिसकी वज़े से एंड में आप सेटिसफाइड फिल करेंगे लेकिन वहीं एक कंप्लेंट भी यह है कि लगबग आदी से ज्यादा मुवी उस गुफा के अंदर है जहां पर बहुत अंदेरा है और पूरी मुवी ही सिर्फ एलोडी यानि मिली ब्राउन के आज़ पास ही गुमती रहती है जिसकी वज़े से एक टाइम पर ऐसा लगने लगता है कि अब बस करो यार अब यह ओर हो गया बस यही एक कंप्लेंट है बाकी मुवी में सब कुछ सब कुछ बहुत बढ़िया है स्टाइटिंग फ्रॉम एक्टिंग वी अफेक्स स्क्रिंग प्ले एक्टिंग एक्टिंग एक्शन बेक्ग्राउंड म्यूजिक सब कुछ सब कुछ बहुत ही बढ़िया था और एंड में आपको सैटिसफेक्शन जरूर मिलेगा तो ओवर ओल मुझे ये मूवी बहुत अच्छी लगी तो मैं इस मूवी को रेट करूंगा 3.5 आउट ओफ 5 स्टार और मूवी में एक छोटासा चोटासा गिसिंग सीन है बाकी मूवी में कोई भी प्रोब्लेम नहीं है तो आप इस मूवी को पूरी फैमिली के साथ आराम से देख सकते हैं ओड़ाई दोस्तों तो ये था हमारा आज का रिव्यू फिल्म डंसेल का आपको ये मूवी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को ठुक दो में तो है अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई